नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का StudyforCivilservices में। आज हम बात करेंगे VDO ReExam के बारे में, जो कि 2018 में हुआ था। उसके री एग्ज़ाम को लेकर के कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त हो रही हैं। साथियों, पहला तो मैं ये आपसे स्पष्ट कर दूं कि बहुत हद तक संभव है कि इस वर्ष वीडियो का पेपर होगा, री एग्ज़ाम होगा ही होगा। उसका एक बहुत सिंपल सा लॉजिक है कि 2024 में इलेक्शन है, तो बहुत हद तक संभव है कि 2024 से पहले ही इस एग्ज़ाम को पूरा का पूरा करवा दिया जाएगा। ठीक है, यानी ये इस साल होना ही होना है। कब होगा तो इसके बारे में भी थोड़ा मैं आपको बता दूं कि इस एग्ज़ाम के होने के जो चांस बन रहे हैं साथियों, वो बन रहे हैं, मान के चलिए जून आ, तक ये पेपर हो जाएगा, मई, मई लास्ट या फिर जून में ये पेपर होने की प्रबल संभावना है। यानी ये मान के चलिए जून, जून तक ये पेपर होना ही होना है। अब जून तक पेपर क्यों होना है तो उसका भी थोड़ा सा मैंने कैलकुलेशन किया है जो मैं आपको बताता हूँ। देखो, पहला तो ये कि जितनी भी लंबित वैकेंसी है वो UPSSSC ने तय कर लिया है कि उनको जो है कराना ही कराना है। तो जो पुरानी वैकेंसी है उनमें अब केवल वीडियो ही रह गया है। ठीक है, बाकी मोस्टली वैकेंसी पूरी हो चुकी हैं। जैसे आप देखो बोरिंग टेक्नीशियन वो हो ही गया, मंडी वाला और रह गया है, वो भी जल्दी ही हो जाएगा, उसका बस रिजल्ट आना बाकी है। ठीक है, पुरानी भर्तियों में ज़्यादातर भर्ती कंप्लीट हो चुकी है। अब वन दरोगा की डेट आई चुकी है 30 अप्रैल, तो जैसे ही वन दरोगा का पेपर होगा, है ना, तो मान के चलिए वन दरोगा के पेपर के बाद जो अगला टारगेट रहेगा वो वीडियो की भर्ती ही रहेगी, VDO ReExam ही रहेगा। अब 30 अप्रैल को वन दरोगा का पेपर है, तो मान के चलिए कि 30 अप्रैल तो यही हो गया, यानी मई और जून, यानी मई और जून में ये आपका पेपर हो जाएगा हर हालत में। ठीक है, विलंब इसलिए हो रहा है क्योंकि आयोग नहीं चाहता कि पहले की तरह इसमें धांधलेबाजी हो या पहले की तरह धांधलेबाजी कोई न्यूज़ आए। हालांकि एक चीज़ मैं स्पष्ट कर दूं कि आयोग अब जो है इन चीज़ों में बढ़िया काम कर रहा है, यानी आयोग ने इस पर बहुत सारा काम किया है कि कैसे भी करके जो धांधलेबाजी है उसको रोका जा सके। इसलिए अभी जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर भी बच्चे पकड़े जा रहे हैं जो फर्जी बच्चे हैं। जैसे अभी जो है फॉरेस्ट गार्ड की दौड़ चल रही थी तो उसमें भी कुछ बच्चों के पकड़ने की न्यूज़ आई। तो ये एक अच्छा कदम है, हम इसके लिए जो है सराहना करते हैं upsssc की कि बिल्कुल ऐसा होना चाहिए, केवल जो बच्चे योग्य हैं उनको ही मौका मिले इस नौकरी के लिए, क्योंकि फॉर्म बहुत ज़्यादा होता है, हर विद्यार्थी मेहनत करता है। ऐसे में अगर कोई पैसे दे करके आगे आ जाए और अपनी सीट ले जाए तो फिर जो योग्य अभ्यर्थी होते हैं उनके लिए चिंता का विषय होता है। तो बिल्कुल कमर कस लीजिए, अब हिम्मत हारने का समय नहीं है। यानी मान के चलिए, देखिए आज 1 अप्रैल है, तो 1 अप्रैल यानी अप्रैल पूरा और मान के चलिए मई पूरा, 2 महीने हैं। ठीक है, इन 2 महीनों में कस के तैयारी आप अगर करना चाहें तो कर सकते हैं। ठीक है, वैसे तो पुरानी वैकेंसी है तो मुझे लगता है कि ज़्यादातर लोगों की तैयारी इसमें हो ही गई होगी, क्योंकि करीब करीब 5 साल होने जा रहे हैं इसको।
लेकिन फिर भी अगर आप तैयारी करना चाहें तो या तो चाहें तो सेल्फ स्टडी कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तीन चीज़ें आ रही हैं इसमें, मैथ आ नहीं रहा है, जीएस आ रहा है, हिंदी आ रहा है और रीजनिंग आ रहा है, ठीक है। तो चाहे तो सेल्फ स्टडी से भी इसको कर मतलब किया जा सकता है, क्योंकि इतनी कोई मुश्किल चीज़ इसमें नहीं है, ठीक है। हिंदी तो जो है इतना मुश्किल नहीं है, मतलब वैसे तो हिंदी कठिन है, बट अगर आप प्रयास करोगे तो ज़्यादातर चीज़ें आप पढ़ ले जाओगे। रही जीएस की बात, तो जीएस के लिए आप एससीएस को फॉलो करिए। एससीएस से बढ़िया जीएस का मटेरियल आपको कहीं मिलने वाला नहीं है, उसी से नैया पार हो जाएगी। बचा क्या रीजनिंग, तो रीजनिंग प्रैक्टिस बेस्ड चीज़ है, आप पढ़ पढ़ कहीं से भी लीजिए, लेकिन जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक रीजनिंग आपके काबू में आने वाली नहीं है। तो बस तैयारी शुरू करिए, कहीं से भी शुरू करिए। हमसे जुड़ना चाहे तो हमसे भी जुड़ सकते हैं। एस सी एस जो है आपको, क्योंकि डेढ़ सौ नंबर का पेपर आएगा, पचास नंबर की हिंदी, पचास नंबर की जीएस, पचास नंबर का रीजनिंग, इनमें सौ नंबर की तैयारी हम आपको करवा सकते हैं। सौ नंबर कौन से? पचास नंबर हिंदी के, पचास नंबर जीएस के, है ना। उनमें मान के चलिए कि सौ में से करीब करीब जो है आपके नब्बे अंक तक का जो है हम आपको अपने मटेरियल से फंसा करके देंगे। हिंदी तो करीब करीब पूरा ही आएगा, ठीक है। बाकी जीएस थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, क्योंकि दो चार टेढ़े मेढ़े सवाल आयोग ऐसे पूछ लेता है जिसका जवाब आयोग को भी नहीं पता होता, तो उसका मार्जिन हम लेके चलते हैं। बाकी इन सौ नंबर की तैयारी आप कर सकते हो। बचा रीजनिंग, तो उसकी प्रैक्टिस तो आपको खुद से ही करनी पड़ेगी, उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है, वो आपको खुद से ही पढ़ना पड़ेगा। तो चाहे तो हमसे जुड़ लो, या फिर अगर आप चाहो तो सेल्फ स्टडी शुरू कर दो। पाँच साल का समय मिला था भाई, कुछ ना कुछ तो पढ़ा ही होगा, है ना, तो मेहनत करिए। दूसरा मुझे इस वक्त ये भी लग रहा है कि मतलब पेपर जो जैसा बनेगा उसको भी अगर हम आधार बना लें तो मेरिट मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत कम ही जाएगी, मतलब पिछले बार से तो थोड़ा बहुत कम ही जाएगी, ठीक है। उसके पीछे लॉजिक ये है कि 2018 से लेकर अब तक बहुत सारी वैकेंसी पूरी हो चुकी हैं। जैसे दो भर्ती देखिए पुलिस की हो गई, ठीक है, पुलिस कांस्टेबल की दो भर्ती जो है करीब करीब आ, मतलब दो नहीं एक भर्ती जो है दरोगा की कंप्लीट हो गई, ठीक। एक भर्ती जो पुराने 2016 वाले दरोगा थे वो भी, उनको भी ज्वाइनिंग दे दी गई, तो उनका भी हो गया, वो भी चले गए, उन्होंने भी ऑब्वियस बात है फॉर्म भरा होगा क्योंकि उनकी ज्वाइनिंग अभी लास्ट ईयर हुई है, ठीक है, वो भी चले गए। टीचर की वैकेंसी एक जो है पूरी हो गई अड़सठ हज़ार पाँच सौ वाली, ठीक है। रेलवे की भर्ती हो गई, तो बहुत सारी भर्तियाँ इसमें अभी तक पूरी हो चुकी हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट जो उस समय में जिनके अच्छी तैयारी होगी वो तो पहले ही सेलेक्ट हो गए, तो कुछ ही लोग इसमें बचे हैं, ठीक है। तो मेरिट मुझे लगता है बहुत ज़्यादा नहीं जाएगी, यानी अगर आप 300 में से करीब करीब 200 के आसपास नंबर ले आओ तो आपका जो है काम इसमें हो सकता है जनरल पर, ऐसा मेरा मानना है। बाकी मैं ये नहीं कह रहा कि 200 ही जाएगी, मतलब थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है। कुल मिला के पॉइंट ये है कि साथियों तैयारी शुरू कर दो, दो महीने बचे हैं, अच्छे से तैयारी इसकी कर लो। डू और डाई का अवसर है, जितने भी पुराने विद्यार्थी हैं उनके लिए सुनहरा अवसर है, क्योंकि ये मौका आपने अगर गंवा दिया तो फिर आपको आने वाले समय में बहुत दिक्कत होगी, क्योंकि फिर वो पैट लगेगा और पैट से फिर आपको बहुत अच्छा स्कोर करना पड़ेगा। नब्बे के आसपास स्कोर करोगे तब तो फॉर्म आपको भरने को मिलेगा, पेपर देने को मिलेगा मेंस।
उसमें भी फिर दुनिया भर का लंगड़ रहेगा, वैकेंसी निकली निकली नहीं निकली। तो ये जो मौका है इसको आप जाने मत दीजिए, अच्छे से तैयारी करिए, मेहनत करते रहिए। मान के चलिए जून में आपका पेपर है और ये पेपर आपको निकालना है, ठीक है। हम सदैव आपके साथ हैं, हमसे कैसी कोई सहायता अगर आप चाहते हो तो कमेंट के माध्यम से बताइए। मिलते हैं ज्योग्राफी क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।